हेलो एब्रिवन आज इस वीडियो में आपको एडवर्ड सिंड्रोम के बारे में बताऊंगी मैंने आपको डाउन सिंड्रोम के बारे में बता दिया है उसके अलावा आज हम एडवर्ड सिंड्रोम के बारे में बात करेंगे पटाउ सिंड्रोम के बारे में भी हमने बात कर ल उन में 13 में थी और 21 में थी इसमें हम 18 क्रोमोजोम में अपनी ट्राइसोमी चेक करते हैं इसलिए इसका केरियो टाइप 47XY18 है प्लस 18 क्योंकि 18 में इंक्रीजमेंट होई है एक क्रोमोजोम की बाकी प्रोफाइल नॉर्मल है केरियो टाइप में केरियो टाइप के बारे में आप पढ़ चुके हो मेरी चैनल पे केरियो टाइप से रिलेटड वीडियोज हैं प्रैक्टिकल और थिवरी की दोनों के एडवर्ड सिंड्रोम की अगर बात करते हैं तो इसका नाम जघो है वो जो नेचवल्ड के बाद पता चला ठाप कियूंकि उनही के बाद इसका नाम रखा गया था क्योंकि उन्होंने 1960 में syndrome को describe किया था और ये भी एक trisomy होती है chromosome 18 की और इस Edward syndrome का जो rate हो increase हो जाता है mother की age के increase होने के साथ है तो trisomy 18 जो होती है वो mutic non-disjunction event है क्योंकि इसमें भी chromosome जो hemiosis के time पे cell cycle में जब division होती है तो chromosome में non-disjunction हो जाता है एक gamit जो है उसके पास जादा chromosome चले जाती है और एक के पास कम चले जाती है तो non-disjunction की विज़े से trisomy 18 हो जाता है और ये down syndrome के बाद होने वाली सबसे जादा common disease है down syndrome के बाद adverse syndrome सबसे जादा बच्चों में पाई जाती है यहाँ पर आप इसके syndrome के symptom देख सकते हो देखो आई होब आपको यह दिख रहा है trisomy 18 में जो बच्चा होता है जो patient होता है unusual उसका small head होता है बहुत चोटा head होता है उसका head जो होता है पीछे से prominent होता है eyes are malformed and low set होते है mouth and jaws होते हैं वो बहुत small होते हैं और हो सकता है pataos syndrome की तरह में clapt का भी formation हो ली पर palate में इनकी hands जो होते हैं वो अच्छे से खुल नहीं बादे क्योंकि इनकी muscles होती है hands की वो इतने जादा मजबूत नहीं होती है तो इसलिए वो fist में clenched hands are clenched into fist वो इस तरी होते हैं जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं के future club type के होते हैं shape में होते हैं कर भी होते हैं और इनके जो fingers हैं वो आपस में जूड़े हुए होते हैं जो toes हैं इनके palm के तो यह इसका main symptoms जो हैं आपको easily visible हो जाते हैं इस photo से आप easily पता लगा पार रहे हो कि एड़ट syndrome में होत इनका analyze करके और screening करके ultrasonography के through amniose entosis के through chorionic villi sampling के through हम ऐसा कर सकते हैं कि हम इस disease को diagnose कर सके क्यूं क्यूंकि इस time पर placenta जो होता है वो मदर के अंदर बहुत थोड़ा बहुत चोटा होता है और जो amniotic fluid होता है वो बहुत जादा बढ़ जाता है जो pregnant women होते हैं अगर उसका condition में हम chorionic villi sampling amniose entosis इन सब की help से पता लगा सकते हैं कि patient में trisomy होनी का पूरा chance है और इसलिए यहाँ पर क्योंकि small placenta होता है amniotic fluid extra हो जाता है uterus में तो adverse syndrome को easily diagnose किया जा सकता है अगर treatment की बात करें तो जैसे कि down syndrome के लिए को treatment नहीं है same here adverse syndrome के लिए भी को treatment नहीं है जो 92-95% babies होते हैं वो dead die हो जाते हैं within a year of birth and the few infants that do not that do survive physical treatment उनको बहुत लंबे टाइम तक physical treatment की जरूरत होती है उनको muscular therapy करवानी पड़ती है nervous system के लिए उनको doctor की advice लेनी पड़ती है तो इन बच्चों के लिए जो है थोड़ा survive करना मुश्किल होता है तो adverse syndrome एक ऐसा disease है जिसको आप diagnose क जर सकते हैं the time of birth और इसमें हमारी 18th chromosome में trisomy हो जाती है आई होप आपको इस वीडियो समझ आ गई होगी इन डाइग्राम की तुरू आप easily इसकी symptoms को समझ सकते हो अगर आप अपनी notebook में note down करना चाहते हो बहुत अच्छा है क्योंकि आप point to point सारे symptoms और diagnosis और treatment को आप लिख सक तो आई होप आपको ये चीज समझ आ रही होगी thank you friends